नमस्कार, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं प्रेगनेंसी के दौरान बच्चे के हलचल के बारे में, यानी कि आपका बच्चा किस तरीके से किक करता है, कैसे मूवमेंट करता है, कब से हलचल करना शुरू कर देता है और किस सप्ताह आपका बच्चा क्या-क्या हलचल करता है, तो ये सारी बातें जानेंगे। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। बाकी देखिए, अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लेना, वीडियो पसंद आएगा तो एक लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए अब जानते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, नॉर्मली प्रेगनेंसी की पहली तिमाही में आपका बच्चा हलचल करना शुरू नहीं करता, या फिर अगर हल्का फुल्का हलचल करता भी है ना तीसरे महीने से, तो आपके समझ में बात नहीं आती है कि मेरा बच्चा हलचल कर रहा है या फिर नहीं कर रहा है, क्योंकि स्टार्टिंग में बच्चा काफ़ी छोटा होता है तो आपको ऐसा लगेगा कि पेट में कुछ कुड़बुलाहट सी हो रही है, पेट में गैस बन रही है, लेकिन वो आपके बच्चे की हलचल हो सकती है। तो कई बार हमें समझ में नहीं आता। और जब आपकी प्रेगनेंसी का सेकेंड ट्राइमेस्टर स्टार्ट हो जाता है, चौथा महीना स्टार्ट हो जाता है, तो कुछ बच्चे उस टाइम से हलचल करते हैं। तो उस टाइम भी क्या होता है कि कई बार हम काम की वजह से घर के काम कर रहे हैं, ऑफिस के काम कर रहे हैं, तो हमें बच्चे की हलचल समझ में नहीं आती है, क्योंकि बच्चा छोटा ही इतना होता है कि कुछ कुलबुलाहट से ही महसूस होती है, लेकिन हलचल महसूस नहीं होती कि हाँ बच्चा लात मार रहा है, किक कर रहा है। और जब आपकी प्रेगनेंसी का पाँचवां महीना शुरू हो जाता है तो उस समय से ज़्यादातर बच्चे हलचल करते ही हैं, सभी बच्चे इस टाइम तक हलचल करना शुरू कर देते हैं। हो सकता है कि पाँचवें महीने के स्टार्टिंग में आपको हलचल महसूस ना हो, लेकिन लास्ट तक आपको आपके बच्चे की हलचल अच्छे से महसूस होना स्टार्ट हो जाएगी। अब देखो जी, नॉर्मली आपको बताऊं तो 18वें सप्ताह से लेकर 20वें सप्ताह तक आपका बच्चा हलचल करना शुरू कर देता है, या फिर आपको 22वें सप्ताह तक भी बच्चे की हलचल महसूस हो सकती है। और छठे महीने में आपका बच्चा अच्छे से हलचल करता है। इसके बाद जब आपकी प्रेगनेंसी का थर्ड ट्राइमेस्टर स्टार्ट हो जाता है, तीसरी तिमाही स्टार्ट हो जाती है, जिसको कि हम सातवां से लेकर नौवां महीना कहते हैं, इस समय आपका बच्चा बहुत ही ज़्यादा हलचल करता है। और इस समय नॉर्मली ज़्यादातर बच्चे ना, अ, दो घंटे में 10 से 12 बार हलचल करते ही हैं, क्योंकि बच्चा बड़ा हो जाता है, बहुत सारी चीज़ समझने लग जाता है, तो बहुत धुआंधार हलचल करता है। कई बार तो इतना हलचल करता है कि आपकी नींद गायब कर देता है, आपको कई बार चोट पहुंचा देता है, क्योंकि उसको तो, तो नहीं पता ना कि मैं मार रहा हूँ तो मम्मी को चोट लग जाएगी, तो वो आराम से खेलता कूदता है, बहुत ज़ोर से लात मारता है। कई बार आपको मांसपेशियों में दर्द भी हो जाती है। खैर वो मज़ा आता है क्योंकि बच्चा किक करता है तो बहुत अलग ही खुशी मिलती है। तो ये है कि इस समय आपका बच्चा काफ़ी ज़्यादा हलचल करेगा और बहुत ज़्यादा एक्टिव रहेगा। तो अब हम जानेंगे कि आपका बच्चा किस समय, मतलब कि किस सप्ताह क्या-क्या हलचल करता है। तो सबसे पहले बात करते हैं 20वें सप्ताह से लेकर 24वें सप्ताह के बारे में। तो इस समय आपका बच्चा धीरे धीरे करके ज़्यादा हलचल करना शुरू कर देता है और आपका बच्चा पहले अपने आप को थोड़ा बहुत हिलाता है, लेकिन इस समय आपका बच्चा अपने हाथ और पैरों को अच्छे तरीके से हिलाना स्टार्ट कर देता है, यानी कि हाथ और पैरों से काफ़ी ज़्यादा हलचल करना शुरू कर देता है। अब हम जानेंगे 24वें सप्ताह से लेकर 28वें सप्ताह के बारे में। तो देखिए, इस समय बच्चा हिचकियाँ लेना शुरू कर देता है। पहले भी लेता है, लेकिन आपको इस समय से बच्चे की हिचकियाँ महसूस होती हैं कि मेरा बच्चा हिचकियाँ ले रहा है, तो हिचकियाँ महसूस होना स्टार्ट हो जाती है। इसके अलावा आपका बच्चा इस समय पूरे गर्भाशय में घूमता है, यानी कि इस समय उसका एक ही काम रहता है कि हर जगह घूमते रहना, काफ़ी जगह रहता है और वो इस समय आपकी आवाज़ को भी सुन सकता है। कई बार वो आपकी आवाज़ पे अपनी प्रतिक्रिया देता है, यानी कि अपनी माँ की आवाज़ को पहचानने लग जाता है। तो ये बहुत अच्छा होता है बच्चे के लिए और आपके लिए भी, क्योंकि इससे आपकी और उसकी बॉन्डिंग काफ़ी अच्छी बनती है। पेट बड़ा हो जाता है तो आप पेट पे हाथ भी फेरने लग जाते हैं, तो भी आपका बच्चा काफ़ी हैप्पी हो जाता है। बाहर कुछ होता है तो उस पर भी प्रतिक्रिया भी देता है। मान लीजिए कि एकदम से दरवाज़ा पटकने की आवाज़ आई तो एकदम से लात मारेगा। कई बार वो डर जाता है, कई बार खुशी में लात मारता है, लेकिन वो प्रतिक्रिया ज़रूर देता है। अब बात करते हैं 28 से लेकर 32वें सप्ताह के बारे में। तो देखिए, इस समय आपका बच्चा बड़ा होने लग जाता है और आपके गर्भाशय में ज़्यादा जगह नहीं होता, तो आपका बच्चा ज़्यादा घूम नहीं पाता है। घूमता इस टाइम भी है लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं घूम पाता है। लेकिन आपका बच्चा ना इस समय जो भी किक करता है, जो भी आ, हलचल करता है, काफ़ी ज़ोरदार करता है। आपको स्पष्ट रूप से समझ में आएगा कि हाँ, मेरे बच्चे ने लात मारी है और वो घूम रहा है। अब हम बात करते हैं बत्तीस सप्ताह से लेकर छत्तीस सप्ताह के बारे में। तो देखिए, छत्तीस सप्ताह की प्रेगनेंसी का नौ महीना होता है, यानी कि नौ महीना स्टार्ट हो जाता है छत्तीस सप्ताह से। तो नॉर्मली बत्तीस सप्ताह से लेकर छत्तीस सप्ताह के बीच में आपका बच्चा अपना सिर नीचे कर लेता है, यानी कि हेड डाउन पोजीशन में आ जाता है और यह डिलीवरी वाला पोजीशन होता है। इसके अलावा क्या होता है कि इस समय आपका बच्चा अपने हाथ और पैरों से सबसे ज़्यादा हलचल करता है, क्योंकि पेट में जगह नहीं होता बिल्कुल भी कि वो बहुत ज़्यादा घूम सके, तो अपने हाथ और पैरों को काफ़ी ज़्यादा चलाता है। और हाँ देखिए, अगर आपको इस समय बच्चे की हलचल ऊपर की तरफ ज़्यादा महसूस होती है, पेट का जो निचला हिस्सा है वो कुछ आपको उभरा हुआ महसूस होता है, गोल गोल सा महसूस होता है, आपको सांस लेने में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती है, क्योंकि पहले ज़्यादा होती होगी क्योंकि बच्चा ऊपर रहता है लेकिन नीचे खिसक जाता है, तो क्या होता है कि ये एक संकेत होता है कि आपका बच्चा नॉर्मल डिलीवरी के लिए तैयार हो रहा है और इसमें आपको हैप्पी होना चाहिए, क्योंकि नॉर्मल डिलीवरी सभी चाहते हैं। अगर बच्चा आपका सही पोजीशन में नहीं आ पाता है तो ऐसे में कई बार नॉर्मल डिलीवरी में दिक्कत हो जाती है। अब हम बात करेंगे छत्तीस सप्ताह से लेकर चालीसवें सप्ताह के बारे में। तो देखिए, नॉर्मली क्या होता है कि इस समय आपका बच्चा इसी तरीके से हलचल करता है, हाथ पैरों को ज़्यादा चलाता है और बच्चा इस समय काफ़ी बड़ा होने लग जाता है, मतलब कि डिलीवरी के लिए तैयार हो गया है तो बच्चा पूरी तरीके से परिपक्व हो चुका है और उसके बॉडी के सभी पार्ट अच्छे तरीके से बन चुके हैं, सब कुछ मतलब कि तैयार है, बस बच्चे को बाहर आना है, क्योंकि छत्तीसवें सप्ताह के बाद आपकी डिलीवरी कभी भी हो सकती है। चालीसवें सप्ताह तक कुछ बच्चे इकतालीसवें सप्ताह में भी होते हैं, लेकिन नॉर्मली चालीसवें सप्ताह की प्रेगनेंसी मानी जाती है। तो बस आपका बच्चा अपने आप को इस समय नॉर्मली शांत कर लेता है, खास तौर से प्रेगनेंसी के थर्टी नाइन वीक में अपने आप को बिल्कुल शांत कर लेता है, हलचल करना बहुत कम कर देता है, क्योंकि बच्चे को डिलीवरी की तैयारी करनी होती है तो खुद को शांत कर लेता है और उसके बाद डिलीवरी की तैयारी में लग जाता है। लेकिन ऐसा नहीं कि हलचल नहीं करता है, हलचल करता है, लेकिन पहले के मुकाबले आपको हलचल कम महसूस होती है। इसके अलावा हाँ देखिए, इस समय बच्चा ना अंगूठा चूसना भी स्टार्ट कर देता है, कई बार अंगूठा उसका खो जाता है, छूट जाता है, तो उसको वो उधर उधर ढूंढता भी है। तो बहुत सारी एक्टिविटी करता है, वो हम नेक्स्ट वीडियो में जानेंगे कि आपका बच्चा घर में क्या क्या एक्टिविटी करता है और वो काफ़ी ज़्यादा रोचक भी होता है, तो वीडियो ज़रूर देखना, आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेगा। ठीक है, तो अब बात यह है कि भाई मेरा बच्चा ठीक से हलचल कर रहा है या फिर नहीं कर रहा है, कम कर रहा है, तो मुझे क्या करना चाहिए।
तो इसका पहचान करने का तरीका यही है कि स्टार्टिंग में तो चलो बच्चे कम या ज़्यादा हलचल कर सकते हैं, कोई बात नहीं, लेकिन प्रेगनेंसी के थर्ड ट्राइमेस्टर में आपका बच्चा लगभग दो घंटे में दस से बारह बार हलचल करता ही है, किक करता ही है, थोड़ा करे या कम करे लेकिन करेगा। लेकिन अगर आपको दो से तीन घंटे बीत चुके हैं और कोई भी हलचल महसूस नहीं हो रही है तो ऐसे में आपको थोड़ा सा ध्यान देना चाहिए। बाकी देखिए, बच्चा खाना खाने के बाद अच्छे से हलचल करता है, जब आप टहलती हैं, कुछ एक्टिविटी करती हैं तो उस समय भी आपका बच्चा हलचल करता है। कुछ बच्चे रात में ज़्यादा हलचल करते हैं, आपने देखा होगा ना या फिर सुना होगा, तो कुछ बच्चे रात में ज़्यादा हलचल करते हैं, दिन में ज़्यादा हलचल नहीं करते हैं, या फिर करते भी हैं तो हम काम में व्यस्त रहते हैं, हमें पता नहीं चल पाता। अब देखो जी, अगर आपका बच्चा हलचल कम कर रहा है तो उसके लिए आप कुछ उपाय कर सकती हैं। सबसे पहला उपाय ये कर सकती हैं कि आप ना ठंडा पानी पी लीजिए, उसके बाद कुछ मीठा खा लीजिए। माना जाता है कि ठंडा पानी पीने से, कुछ मीठा खाने से आपका बच्चा हलचल करना स्टार्ट कर देता है। तो ये करने के बाद क्या करना है कि आराम से लेट जाइए और महसूस करने की कोशिश करें कि आपका बच्चा हलचल कर रहा है या फिर नहीं कर रहा है। अगर नहीं कर रहा है तो अपने डॉक्टर से ज़रूर बात कीजिए। कर रहा है तो मतलब बच्चा का मन नहीं कर रहा होगा हलचल करने का, इस वजह से नहीं कर रहा होगा, लेकिन कर रहा है तो फिर ठीक है, नॉर्मल सी बात है कि भाई बच्चा हलचल कर रहा है। और कई बार ऐसा भी होता है कि आप ठीक टाइम पे खाना नहीं खाती हैं और ज़रूरी पोषक तत्व नहीं ले रही हैं, क्योंकि भाई देखो बच्चे को हलचल कराने के लिए, बच्चे को सेहतमंद बनाने के लिए आपको हेल्दी चीज़ें लेना चाहिए, टाइम पे खाना खाना चाहिए। लेकिन अगर आप ऐसी चीज़ें ले ही नहीं रहे हैं जिससे कि आपका बच्चा ठीक तरीके से विकसित हो, उसका विकास अच्छा हो, तो नॉर्मल सी बात है कि कमज़ोर बच्चा कितना हलचल कर लेगा। बच्चे को हलचल करने के लिए तंदुरुस्त भी तो होना चाहिए, तो उसके लिए अपने खाने पीने पे ध्यान दीजिए, एक्सरसाइज पे ध्यान दीजिए। कई बार ऐसा होता है कि अगर आप बेड पे पड़ी रहती हैं, कुछ एक्टिविटी नहीं करती हैं, तो ऐसे में बच्चे कई बार आलसी हो जाते हैं और एक्टिविटी नहीं करते हैं। इसलिए बच्चे को एक्टिविटी कराने के लिए, बच्चे को हलचल कराने के लिए आपको भी एक्टिव होना होगा। और इसके अलावा देखिए, तनाव मत लीजिए, क्योंकि कई बार तनाव लेने की वजह से भी बच्चा ठीक से हलचल नहीं करता है, क्योंकि जब आप तनाव लेती हैं, आप दुखी रहती हैं, परेशान रहती हैं, तो गर्भ के अंदर आपके बच्चे को भी तनाव वाले हार्मोन्स मिल जाते हैं और आपका बच्चा भी गर्भ में दुखी रहने लग जाता है, उसका भी मन नहीं करता कि मैं हलचल करूं या कुछ एक्टिविटी करूं, उदास पड़ा रहता है, तो वो बच्चे के लिए ठीक नहीं है ना, और इससे बच्चे के विकास पर भी असर पड़ता है। तो बिल्कुल भी तनाव नहीं लेना, अच्छी अच्छी बातें सोचिए, अच्छा काम कीजिए, जो भी आप आ, सोचती हैं, जैसा करती हैं वैसा ही आपका बच्चा सीखता है। क्योंकि आपने गर्भ संस्कार के बारे में सुना होगा ना, तो जैसा आप संस्कार देंगे बच्चे को गर्भ में, बच्चा उसको ज़रूर सीखता है। तो इसलिए अच्छी अच्छी किताबें पढ़िए, अच्छी बातें कीजिए, हमेशा अच्छा सोचिए, तो उसका असर आपके बच्चे पर अच्छा पड़ेगा और आपका बच्चा अच्छे से हलचल भी करेगा। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you so much, नमस्ते।